ऐल्यो फ्रेंद वासिंग मसीन की स्पिन मोटर किस तरीके से वइंड की जाती है वह आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने होगा हूं देखें आप याँ पर हमारे पास वासिंग मसीन की इसी वीडियो में बताया हुआ है तो सबसे पहले हम इसका इनर डाया जो अंदर की गुलाई होती है उसको ना पलेंगे तो हमारा यह है यहाँ पर साड़े तीन इंच दो सूत इनर डाया है और बाहर की तरफ चेक कर लेते हैं तो चार इंच से हम चेक करेंगे यहाँ पर तो पर फिर से चेक करते हैं देखिए आपर चार इंच से चेक करते हैं तो आट इंच तक हमारा दिखाई दे रहा है कि चार इंच तीन सूत आउटर डाया दिखाई दे रहा है और इसके बाद बारी आती है मैं इसके मोटाई चेक कर लेंगे जो कि मोटाई इसकी सबसे आहें हो ह adoption कि अजिखाओंगा तो इसके मोटाई भी मीने चेक करें लेते हैं और इसके बाद में आप लोगे कोई किस्के में कर के यहां पर देखिए सब्सक्राइब में ढास सूval की मोटाई हऊच्छा दितखाई दे रही हैं एक इंच सूम्ध कम है यानि के एक इंच में एक सूत कम है कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि एक इंच तक हमारी स्टाटर मान लिया जाएगा फिर भी कोई दिक्कत नहीं है तो यहाँ पर देखिए हमारा जो स्टाटर है वो अभी बाइंड करने के लिए तैयार है यहाँ पर और यहाँ पर यह मोडर रखी हुई है यह हमारा स्टार्टर रखा हुआ है इसको बाइंड करने के लिए क्वाइलें बन रही है और इसके बाद में इसको हम बाइंड करके दिखाएंगे और इसकी लेंद भी अभी आप लोगों को चेक करके दिखाएंगे इसकी लेंद कितनी है यानि कि इसकी लंबाई कितनी है रेनिंग की और इस्टार्टिंग की लंबाई कितनी कितनी रखी जाएगी वो भी मैं आप लोगों को इसी वीडियो में बताने वाला हूँ तो देखें यहां पर अभी तो running की coil बन रही है running की coil बन जाने के बाद मैं आप लोगों को इसकी लंबाई चेक करके दिखाता हूँ scale से और आप लोगों को दिखाता हूँ कि कितनी लंबी इसकी coil बन रही है और आप लोग हमारे चैनल को like, subscribe स्क्राइब और बेल आइकन जरूर दबाया करें जिससे कि आप लोगों को इसी तरीके की वीडियो हमेशा मिलती रहे तो आईए मैं आप लोगों को इस को नाप करके दिखाता हूं देखें यहां पर इस कोयल की लंबाई जो है वह साड़े दस इंच है और साड़े दस इंच क कि हमारी रनिंग की कोयल बन रही है और इसके बाद में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि हमारी जो रनिंग की कोयल जो है वो बन चुकी है और इसकी सारी कोयले हमने डाल दी है जिसमें एक कोयल हमने बचा ली है वो आप लोगों को दिखाने के लिए आप लोगों को समझ हम एक एक फंदा डाल देंगे यानि कि एक से चार इसकी पिछ रहती है यानि कि एक से चार में हम एक फंदा डालेंगे फिर इसके उपर जो है एक से चार और एक से छे इसकी उपर आ जाता है तो एक से छे में हम दो फंदे डालेंगे यानि कि हमारी चार और छे पिछ बोली ज और रेनिंग कोईल कम्प्लियट होने के बाद स्टार्टिंग की कोईल डाली जाएगी और स्टार्टिंग की कौईल कितने लंभी रहेगी वह भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा क्योंकि पहले आप लोग ये देख लिजिये ताकि आप लोगों को अच्छी कर लिया है और, कंप्लिट कर लेने के बार बारी आती है. रानिंग के k winner तो पड़ गई बह deliberately कोई रांइ है उसकी εिरी मतल दिए स्थार्टिंग के k여al तो इस तरीका के से मतल हुं है सपली है क्नामेश्ट, हमरी इस तरीका कोई यह नहीं ya है, तो् pillar और के कायल टालेंगे इसमें और आपुनों को बता दूगं की को popular की लंबाई हमने कितनी रखी है तो इंकि क しकैंट की कोयर में कि और ह hvad साथे दस ऐनंच की है साथे 10 इंच महाने और ही हमारी प दोनों की कहाइए लंबाही में बनी यहीं हुए है और जो हमने अभी यहाँ पर रनिंग का एक फंदा डाला था उसी एक फंदे के उपर हम स्टार्टिंग का फंदा डाल देंगे जिससे कि हमारे हर स्लोट में चार-चार फंदे हो जाएंगे तो यहाँ पर हमने एक एक फंदे डाल दिया है और इसके उपर जो स्लोट बाकी है उसमें हम स्टार्टिंग के दो फंदे डाल देंगे जिससे कि यह हमारा एक कॉयल पूरा कंप्लिट हो जाएगा इसी तरीके से हमें चारो कॉयलें डाल लेना होगी और हमारा स्टार्टर जो है पूरा वैंड हो जाएगा यानि पूरी मोटर हमारी कंप्लिट हो जाएगी और फिर मैं आप लोगों को अभी बताने वाला हूँ कि इसमें कितने नंबर आप लोगों को तार डालना है और कितने किस चीज में बनाना है कितना कॉपर में बनाना है या अल्मोनियम में बनाना है वो भी मैं आप लोगों को इसमें बताऊंगा तो अभी तो मैंने इसके एक कोईल को डाल दिया है इसी तरीके से सारी कोईलों को डालना है तो आप लोग हमारे चैनल को लाइक सस्क्राइब जरूर क्या करें जिससे कि आप लोगों को इसी तरीके की वीडियो हमें सामिलती रहें मेरे चैनल में और भी सारी वीडियो पड़ी हुई हैं तो काफी सारी वीडियो डाल रखी हैं मैंने हर चीज की अलग अलग वीडियो पड़ी हुई हैं तो यहां पर देखिए हमने स्टार्टिंग की सारी की सारी को बारे में तो यहाँ पर मैंने इसमें running की coil जो बनाई है और starting की coil जो बनाई है वो हमने रखी है साड़े 10 इंच की दोनों कोयलों का साइज है साड़े 10 इंच और यह copper में motor है जो कि LG washing machine की motor है spin motor जो कपड़े सुखा दिये तो इसमें पूरी motor हमने copper से तयार की है तो running की coil हमने तयार की है 32 नंबर से और starting की coil की हमने 33 नंबर से जिसमें हमने फंदे डाले हैं running की coil में और starting की coil में से हम फंदे डाले हैं 130 running की coil में डाले हैं और 130 starting की coil में फंदे डाले हैं जिससे कि हमारी motor काफी अच्छी तरीके जब बर्ग करेगी और काफी अच्छा result होने वाला है तो यहाँ पर हमारी motor तो बनकर तयार हो गई है इसको हमने fit भी कर लिया है और मैंने आपको data भी सारा बता दिया है जो कि मैंने 32 333 नंबर से बनाई हुई है motor 130 133 इसके फंदे हैं दोनों में 130 static में 1334 running में हैं और 10.5 इंच की coil हैं दोनों यानि की starting के और running की दोनों साड़े 10 इंच की लंबाई है यह उर हम इसको अच्छी तरीके से fit कर लेते हैं और fit कर लेने के बाद इसके प्यच लगा लेंगे और प्यच लगाने के बाद मैं आप लोगों को इसको check करके भी दिखाता हूँ कि इसको किस तरीके से चलाएं और किस तरीके से ही इसका result दि बारी आती है के पेंच लगाने की तो हमारे यहां पर ये existem जो हमें जो हमें इसके चार ओकोन पर लगाना होँगे अच्छी tari के स्थ लेना होंगे ताक氣मार मोटर अच्छी तरी के सरिक्स हो जाए और क्सले वाला है तो हमें मोटर के चारों पेंच ऑप कस लिया है और कस लेने के बाद बारी आती है इसको चलाने की तो यहां पर देखिए हमारी मोटर में काफी चारो पेज कस चुके हैं और मैं आप लोगों को इसको चला करके भी दिखाता हूं तो देखिए मैंने यहां पर एक जो वायर जो है वो जोड़ ली है कंडेंसर और मोटर और एक मैल लीड जो की हम चलाने वाले हैं तो इसके सारे के सारे मैंने कनेक्शन कर लिये हैं मोटर के मैल लीड के और कंडेंसर के सारे कनेक्शन कर लिये हैं इसको अब हम चला करके भी देखेंगे कि हमारा क्या रिजल्ट होने वाला है चला करके हम भी इसको चलाएंगे क्योके अभी मेरे हात में मॉबाईली भी खबायए रहू सकते है जटका भी चलते समग्हें एकदम जटका मार दे तो एक वार हम इसको चेक करते हैं देख़ते हैं याँ इस नो आपको कि और भी यह किसी से रूक है किसी हो भी कि यहांद आपके से नहीं कंभी है族 बड़ा के लगा दिया है और बखार लखाल мире시स किल्च 1 क्ली मैश का यहांकार अचिक खुड़ी करेंगे से यह चल रही है और अभी हम इसको स्रीज में चला रहे हैं काफी अच्छ